सो हाय यार, कैसे हैं आप लोग? और जैसे कि jee main का एग्ज़ाम का डेट निकला, वैसे काफ़ी बच्चों का दिक्कत ही आने लगी यार कैसे रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है। अच्छा, मैंने कल की वीडियो में ऑलरेडी बता दिया था, लेकिन लाइव जो गया था उसमें ना इंटरनेट का इशू था, तो जिसके कारण मेरी जो वॉइस है वो ढंग से कन्वे नहीं हो पाई थी, इसलिए यार ये वीडियो रिलीज़ की जा रही है। अच्छा, दूसरा एक और चीज़ लेटेस्ट न्यूज़ है कि एनटीए का अगले साल का भी कैलेंडर एग्ज़ाम का वो रिलीज़ हो चुका है for the academic year 2023-2024, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं, अभी आपको मैं वो भी दिखा दूंगा, लेकिन अभी कैसे आपको रजिस्टर करना है पहले हम उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे आप नीचे जाएंगे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कैंडिडेट एक्टिविटी में that is JEE main 2023 session first application. जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे, ठीक है, क्लिक करते ही आपको इस तरीके का पॉपअप मैसेज आएगा, उसको आप जैसे आपने क्लिक किया इस तरीके से आपका खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको जाना है, ठीक है। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाते हो, ठीक है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही आपका इस तरीके से आ, खुल जाएगा, जिसके अंदर आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करने के लिए बोला गया होगा और व्यू एग्जामिनेशन सिटीज़ वगैरह का है, ठीक है। यहाँ पे आपकी पूरी फ़ीस बता रखी है कि अगर आप बी बी टेक यानी अगर आप इंजीनियरिंग के लिए एग्जाम देने जा रहे हैं तो जनरल कैंडिडेट्स की जो फीस है मेल कैटेगरी की वो वन थाउजेंड रुपीज़ है, वही फीमेल की एट हंड्रेड है। एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी स्टूडेंट्स का फाइव हंड्रेड, यानी इनका पिछले साल से फीस इन्होंने इंक्रीज़ कर, इनको ज़्यादा पैसा चाहिए, ठीक है। तो पाँच सौ रुपये इनका इंक्रीज़ हो चुका है, ठीक है, ऑलरेडी इसके अंदर जनरल कैटेगरी वालों के लिए। और अगर आपको दो एग्ज़ाम्स का देना है तो आपको टू थाउजेंड अब पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अब थोड़ा सा और आगे बात कर लेते हैं। जैसे आप नीचे जाते रहेंगे, ठीक है, तो इसमें ऑलरेडी किस तरीके से आपका फॉर्म भरा जाएगा। सो इस बेसिकली इसमें करना क्या है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करते हैं आपको application form, फिर फ़ी पेमेंट, लास्ट आपका फ़ी पेमेंट होगा। आप जैसे यहाँ पे नीचे जाएंगे, यहाँ लास्ट में जाइए, लास्ट में आपको यहाँ पे एक छोटा सा मैसेज का लिखा होगा, I have downloaded the information bulletin and all, ठीक है, क्लिक here to proceed कर देना। जैसे ही क्लिक here to proceed करोगे ब्राउज़र लोड लेगा और इस तरीके का खुलेगा, ठीक है, जिसके अंदर आपको अपने पर्सनल डिटेल्स भरने होंगे कि कैंडिडेट का नाम क्या है, फादर का, गार्जियन का नेम क्या है। तो मैंने एक टेस्ट इसमें बता आ, कर रखा है, जैसे इसमें test name, test father, test mother, ठीक है, फर्स्ट जनवरी फर्स्ट नाइनटीन नाइन्टी सेवन कुछ भी डाल दिया, ठीक है, मेल, स्कूल आईडी कार्ड में कुछ भी मैंने डाल दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से अपने क्या कहते हैं प्रेजेंट एड्रेस आप डालोगे, जो भी आपकी टेस्ट लोकेलिटी दिल्ली ईस्ट, ये हमारी ईमेल आईडी है और नंबर भी हमने अपना ही डाल दिया है, ठीक है। तो आप अगर आपका ये बिल्कुल सेम है प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, तो आप सीधा सेम एज परमानेंट एड्रेस डाल दोगे तो आपका परमानेंट एड्रेस वाला सिस्टम हट जाएगा। अगर नहीं डालोगे तो आपका इस तरीके से आ रहा होगा, ठीक है। परमानेंट एड्रेस भी आपको फिर डालना होगा। अगर आपका जो सेम एड्रेस है वही आपका परमानेंट एड्रेस है तो आपको just same as permanent address पर क्लिक करना है, वो हट जाएगा। फिर आपको पासवर्ड डालना है, यहाँ पे फिर अपना पासवर्ड डाल दो, what is the name your first school जो भी डाल दो, हुलुलुलु स्कूल डाल देते हैं, ठीक है। और जो भी इसके अंदर एंट्री करनी है सिक्योरिटी पिन को आपको जस्ट एंटर कर देना है, ठीक है। एंटर करने के बाद जस्ट आपको सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करोगे ना, आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी और वो कुछ इस तरीके से दिखाएगा। रुक जाइए, मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर उसके बाद ये कुछ इस तरीके से आएगा, प्रीव्यू पेज, ठीक है, प्रीव्यू पेज ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जैसे टेस्ट नेम वगैरह, ठीक है। और लास्ट में आपसे कंफर्मेशन पूछेगा कि यार एडिट करना है रजिस्ट्रेशन फॉर्म को या I agree. तो I agree अगर एडिट करना है तो एडिट कर लो, अगर कोई चीज़ तुमको लगे कि भाई कुछ गलती वलती ना की हो, क्योंकि क्या है ना लास्ट टाइम एक बच्चे का जो हम काउंसलिंग कर रहे थे उसमें एक बच्चे ने क्या कर रखा था, अपनी मम्मी का सरनेम गलत डाल रखा था, ठीक है। तो वैसे इशू मत करना, ठीक है। उनको उसको लास्ट में पता चल रहा है कि मैंने सरनेम गलत डाल रखा है, बिल्कुल ही लास्ट में जब काउंसलिंग का समय आया था तब तो उसमें एफिडेविट में काम हो गया था। कुछ बच्चे अपनी कैटेगरी को, जैसे मान लो कोई ई डब्ल्यू एस का है या ओ बी सी का है, तो बच्चे बोलते हैं कि भैया हमारा अभी ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट नहीं बना है, हमारा ओ बी सी का सर्टिफिकेट नहीं बना है, तो हमने नहीं डाला। ऐसा मत करना, अगर अभी सर्टिफिकेट नहीं भी बना है तो उसको डाल देना कि तुम जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। उसके बाद जब सर्टिफिकेट बन जाए तब डाल देना यार, तब उसमें दिखा देना, अपना सर्टिफिकेट बनवा लेना, ठीक है। सर्टिफिकेट बनवाना इंपॉर्टेंट है, ओके, तो फिर सर्टिफिकेट बनवा सकते हो। चलिए अब आगे चलते हैं। जैसे एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म में क्लिक करोगे, सबमिट एंड सेंड ओटीपी, आपको ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आने के बाद ना आपका कुछ इस तरीके से दिखेगा। जब आप वापस से रजिस्टर करोगे, जैसे इसमें हम खुल रहे थे ना, तो वापस से आपको ये बाहर भेजेगा, फिर आपको कुछ नहीं, रजिस्टर कैंडिडेट्स इसमें रजिस्टर करेंगे, आपको जो एप्लीकेशन नंबर मिला होगा, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे ही कहीं पे होगा, साइड में डला हुआ, ओके, ऊपर ही आपका एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, ठीक है। जैसे आप इसको पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लोगे, आपका एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा, जो आपने पासवर्ड डाला वो, सिक्योरिटी पिन यही वाला डालना है और साइन इन कर लेना। साइन इन करते ही आपका कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, पूरा का पूरा ना कुछ इस तरीके से नज़र आएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। APPLICATION FORM का स्टेप, कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपने ऑलरेडी भर दिए हैं, पर्सनल डिटेल्स आपको भरने होंगे, Aadhaar card, Aadhaar details, exam as centre details, ठीक है, qualification detail, additional emergency contact detail, emergency contact detail में अपने मम्मी पापा का डाल देना, ठीक है, और डॉक्यूमेंट अपलोड और फाइनल सबमिट का आपको भरना होगा, ठीक है। जैसे आप अब जैसे देखो ये एप्लीकेशन नंबर आया ना, तो इस तरीके से, ठीक है। अब पर्सनल डिटेल पे जैसे आप क्लिक करोगे, जैसे आप थोड़ा सा नीचे देखोगे ना तो पर्सनल डिटेल भरने का आएगा ऑप्शन। पर्सनल डिटेल पर जैसे क्लिक करोगे आपका इस तरीके से आ जाएगी, भाई पर्सनल डिटेल्स देख लो, जैसे तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ क्या है, और मम्मी पापा का क्या नाम है, कहाँ से रहते हो, ये सब देखते हुए नीचे जाओगे, ठीक है। फिर वहाँ पे आपसे एक आधार डिटेल पूछेगा, ठीक है। आधार डिटेल्स पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे करोगे ना तो आपका यहाँ पे आधार डिटेल आएगा, तो अपना एप्लीकेशन नंबर नाम डाल के उसमें आपका बोलेगा I am not, इसमें आएगा कि I volunteer agree to share my Aadhaar number and I aware that it will be used to establish my identity for the JEE main examination, my information Aadhaar is not the same as entered in the application. क्या होता है ना, कई लोगों का आधार का और जो तुम्हारा तुमने जो एप्लीकेशन नंबर में डाला है वो दोनों थोड़ा सा मिसमैच करता है, तो ये सब आपको क्लियर, क्लियर कट करना पड़ेगा वहाँ पे। और I am not willing to share जो भी है आप क्लिक करके सिक्योरिटी पिन डालेंगे एंड सबमिट एंड नेक्स्ट करेंगे। जैसे आप सबमिट और नेक्स्ट करोगे क्या होगा, आपका इस तरीके से एग्जाम सेंटर डिटेल्स खुलेंगी कि आप कौन से एग्ज़ाम सेंटर्स पे जाना पसंद करेंगे। भर लो आप अपने हिसाब से, देना उनको अपने हिसाब से। तो जनरली फर्स्ट जो भी आपका एग्ज़ाम सेंटर होता है वही पड़ता है, ठीक है। तो कौन कौन से के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, पेपर फर्स्ट के लिए कर रहे हो या बी आर के लिए कर रहे हो, किसके लिए कर रहे हो, आपको इस तरीके से आएगा, आपको फिल करना होगा, ठीक है। कि अगर आप पेपर टू के लिए भी कर रहे हो तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा इस वाले ऑप्शन पे, देख रहे हो, रुक जाओ दिखा देता हूँ मैं।
इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। अब थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हो एग्जाम सेंटर पहली कौन सी है, तो हमने दिल्ली भर दी है, ठीक है। फिर यूपी में कौन से, मेरठ, नोएडा, गाज़ियाबाद, तुम अपने हिसाब से भरना, इसके हिसाब से मत भर देना जो भी तुम्हारे घर के आसपास है, क्योंकि कुछ बच्चे पिछली बार सब भैया आपने जो वीडियो में डाला था हमने डाल दिया, तो वो वाला सीन मत करना, जो तुम्हारे घर के आसपास होगा ना वो करना, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, इसके बाद आता है क्वालिफिकेशन डिटेल्स। तो क्वालिफिकेशन डिटेल्स के अंदर आपको जो टेंथ का क्वालिफिकेशन जो भी होगा, ठीक है, कितने परसेंटेज आए आपको, उसमें नाम क्या है, और हाँ नाम ज़रूर देख लेना कि टेंथ के जो तुम्हारा मार्कशीट है उस पर नाम क्या डला हुआ है, सेम उसी तरीके से डलता है, अपना स्कूल का नाम, ठीक है, स्कूल का एड्रेस वगैरह डालना है, और कितने टोटल मार्क्स में से कितने मार्क्स मिले थे, कितने परसेंटेज थे, ये सब आपको इसमें डालने होते हैं, ठीक है। फिर नीचे इसी तरीके से आते आते फिर आपको क्या करना है, सिक्योरिटी पिन अगेन वो वापस से सिक्योरिटी पिन डलवाएगा, तो सिक्योरिटी पिन डालो और क्या कहते हैं अपना सेव और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आगे आता है that is additional details. Additional details पे कुछ नहीं, बस ये पूछता है कि तुम जुड़े हुआ हो या नहीं हो, आर you twin और नॉट, तो नहीं है तो नो करो, सिक्योरिटी पिन डालो, सेव एंड नेक्स्ट करो, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट करते ही फिर आता है आपका इमरजेंसी डिटेल। तो भाई इसमें ज़्यादा कोई अपना दिमाग नहीं चलाएगा, पापा मम्मी के नंबर भर देना, जैसे मान लो क्या होगा, कुछ भी होगा नंबर, ठीक है, मान लो कुछ भी नंबर है आपके मम्मी पापा का, ईमेल एड्रेस और ये सब कुछ भर के गेट ओटीपी करना। ओटीपी करते ही आपका क्या आएंगे, ओटीपी आएगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट अपलोड का चीज़ आएगा। अब डॉक्यूमेंट अपलोड का आएगा तो यहाँ पे आप देख रहे हो फोटोग्राफ, जिसमें 84% फेस आपका विदाउट मास्क होना चाहिए, नहीं मास्क, बिना मास्क के खिंचवाना सबसे अच्छा रहेगा, ठीक है। और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। इसकी केबी क्या है, मिनिमम केबी 10 और 200 केबी यानी साइज़ का है, और ऐसे ही फोटो के अंदर 4 केबी और 50 केबी का। अब कई बच्चों का दिक्कत ये आता है, भैया हम कहाँ से करें रिसाइज, हमको तो आता ही नहीं है, तो कुछ नहीं गूगल बाबा कीजिए। तो गूगल बाबा जाना और सर्च करना है इमेज रिसाइजर, जो भी तुम्हें पहला वेबसाइट दिखे अपना जाके सीधा सर्च कर लेना, यानी उसमें फ़ोटो अपलोड कर लेना एंड वो तुम्हारा रिसाइज कर, रिसाइज कर देगा, नहीं तो पेंट से भी रिसाइज हो जाता है। जिनको नहीं आता उनके लिए है, जिनको आता अपना कर लेना, ठीक है। अब थोड़ा सा नीचे चलते हैं, जैसे आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा तो उसका इस तरीके से कुछ प्रीव्यू पेज का आएगा, देख लेना आगे करके, फिर प्रोसीड करना। जैसे प्रोसीड करोगे उसके बाद registration form complete, application form complete, फिर इस तरीके से आएगा फ़ी पेमेंट इनकम्प्लीट। तो चलो भाई कुछ नहीं, हमें जाना है फ़ी पेमेंट पे। तो अगर कुछ भी APPLICATION FORM वगैरह एडिट करना है तो अभी भी जाके कर सकते हो। Your email ID yet to be verified, click here to verify your email ID first. तो ईमेल आईडी को वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना, जैसे ही सब कुछ वेरीफाई हो जाएगा फिर तुम्हारे पास आएगा mode of payment. Mode of payment में ऑनलाइन पेमेंट है आपका, प्रोसीड टू पेमेंट करना। प्रोसीड टू पेमेंट करते ही आपका इस तरीके से दिखाएगा कि भाई application number this, date of birth this, customer ID क्या है, फ़ी पे अमाउंट कितना है, और आपके सिलेक्ट पेमेंट प्रोवाइडर्स है S B I, Canara, I C I, H D F C, जिसमें आप अपना नेट बैंकिंग और क्या कहते हैं यूपीआई वगैरह यूज़ कर सकते हो। प्रोसीड फॉर पेमेंट करना, प्रोसीड फॉर पेमेंट करता ही आपका सारा कुछ निपट जाएगा और इस तरीके से कंफर्मेशन पेज खुल के आ जाएगा कि भाई आपका हो गया है कंफर्म। तो जब तक कंफर्मेशन पेज ना आए तो ये मत समझना कि तुम्हारा APPLICATION FORM भर गया है, ठीक है। तो इस तरीके से दिखता है कंफर्मेशन पेज को समथिंग, ठीक है, जो तुम्हारा पूरा का पूरा दिखेगा। क्लियर है? तो I hope आपको इतना क्लियर हो चुका होगा। और लास्ट वीडियो में जाने से पहले एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, winners aren't who never fail. Winners वो नहीं होते जो कभी फेल नहीं होते, विनर्स वो होते हैं जो कभी क्विट नहीं करते। मैं अब कई सारी वीडियोस आप लोगों के लेके आ जाऊँगा कि वन मंथ की स्ट्रैटेजी कैसी होगी, बच्चों को काफ़ी हेल्प मिलती है उससे, ठीक है। और मैं थोड़ा कंटिन्यू रहूँगा, ऐसा तो सूरज आजकल चैनल्स को दे, देख रहा है, लेकिन मैं अभी कुछ टाइम के लिए आपको वीडियोस ज़रूर प्रॉपर प्रोवाइड करूँगा। और सब्सक्राइब कर लेना जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है, और घंटा भी बजा देना, जल्दी से नोटिफिकेशन आता है तुम लोगों के पास। तो चलिए, thank you to all of you.